अरुण और सीमा की प्रेम कहानी का आरंभ कॉलेज के दिनों में हुआ। दोनों एक दूसरे से पहली बार कॉलेज के सांस्कृतिक कार्यक्रम में मिले थे। अरुण अपनी मेहनत और दृढ़ निश्चय के लिए मशहूर था, जबकि सीमा अपनी मुस्कान और हंसमुख स्वभाव से सबका दिल जीत लेती थी। दोनों के बीच जल्दी ही एक गहरी दोस्ती हो गई, जो धीरे धीरे प्रेम में बदल गई। अरुण और सीमा का रिश्ता हर किसी के लिए आदर्श था। दोनों ने एक साथ भविष्य के सपने देखे, जिंदगी को एक साथ बिताने की योजनाएं बनाई। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, उनके रिश्ते में एक अड़चन आने लगी। सीमा के परिवार वालों को इस रिश्ते से ऐतराज था। उनके विचार में अरुण उनकी बेटी के लिए उपयुक्त नहीं था, क्योंकि अरुण का परिवार संपन्न नहीं था। सीमा के माता पिता ने उसे अरुण से दूर करने के लिए हर संभव प्रयास किया। उन्होंने सीमा पर दबाव डाला कि वह अरुण से अपना रिश्ता तोड़ दे। सीमा के लिए यह फैसला बहुत कठिन था। एक तरफ उसका परिवार था, जिसकी इच्छाओं का उसे सम्मान करना था, और दूसरी तरफ उसका सच्चा प्रेम अरुण, जिसे वह किसी भी हालत में खोना नहीं चाहती थी। कई बार सीमा ने अरुण से मुलाकात की, उसे समझाया कि वह अपने परिवार की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकती। अरुण ने उसे यकीन दिलाया कि वह उसके बिना नहीं रह सकता, लेकिन सीमा मजबूर थी। आखिरकार एक दिन सीमा ने अरुण से मिलने का आखिरी फैसला किया। दोनों ने अपनी आंखों में आंसू लिए, एक दूसरे से विदा ली। अरुण ने सीमा को खो दिया और उसके जीवन से खुशियों का रंग हमेशा के लिए चला गया। सीमा ने भी अरुण के बिना अपनी जिंदगी की गाड़ी चलानी तो शुरू की, लेकिन उसके दिल में हमेशा अरुण की यादें बसी रहीं। अरुण ने फिर कभी किसी और से प्यार नहीं किया। वह एक ऐसी तन्हाई में जीने लगा जहां सीमा की यादें उसकी एकमात्र साथी थीं। उसकी जिंदगी में खुशियों की जगह खालीपन ने ले ली थी। समय बीतता गया, लेकिन दोनों की जिंदगी में वो दर्द कभी कम नहीं हुआ। वे बेशक एक दूसरे से दूर हो गए थे, लेकिन उनके दिलों में एक दूसरे के लिए जो प्यार था, वह हमेशा जिंदा रहा।